कहानी की शुरुवात होती है 2016 में दो अलग-अलग शहर की एक साथ चलने की एक साथ सिंधे की पिताने की एक साथ सुख दुख बाटने की और एक साथ चीने की कहानी उस बात को लगबग चार साल हुआ और इस चार साल के हर एक दिन इसी उम्मिन में बीद गई काश मैं उसे अपनी आखों के सामने देख पाती काश मैं उसे गले लगा के कह पाती बे इंतेहा मुगो पते मुझे तुमसे काश मैं उसे अपनी हाथों से किला पाती और काश उसके हस्ता हुआ चहरा मेरी आखों में भर पाती लेकिन इतनी सब खुआईशे अधूरे रहने की बाद भी वो दोनों अलग शहर कभी अपनी मंसिल के रास्ते से हटे नी कहते हैं ना जब आप सही रास्ते पे चलते हैं तब बहुत बाधाओं का सामना करना पड़ता है वो दोनों ने भी बाधाओं का सामना किया अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग शहर में रहकर भी साथ मिलके रहे गए इतना सब सुनके आपको लग ही रहा होगा कि ये कोई सिनिमा का सीन है पर कुछ रियल लाइफ एक्सपिरियंस ऐसी भी होती है लगे जैसे कोई सजाया हुआ हुआ